नमस्कार दोस्तों, परफेक्ट ग्रोथ में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं बिरला सॉफ्ट के बारे में। आप इसका एक साल का चार्ट पैटर्न देखेंगे तो ये इकतीस परसेंट से ज़्यादा करेक्ट हो चुका है और इस लेवल से देखेंगे तो यह फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा करेक्ट देखने को मिल रहा है। हम इसके कुछ की फंडामेंटल की बात करें तो आप इसके मार्केट कैपिटल कैपिटलाइजेशन देखेंगे तो आप सात हज़ार आठ सौ पचासी करोड़ का है और वहीं करंट प्राइस की बात करेंगे तो दो सौ सत्तासी पर ये ट्रेड कर रहा है। स्टॉक पी देख लीजिए लगभग बाईस पॉइंट फोर का है और इंडस्ट्री पी देख लीजिए बत्तीस पॉइंट एक का है, यानी स्टॉक पी काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है इंडस्ट्री पी के कंपैरिजन में, यानी इसमें ग्रोथ बाकी है। आर ओ सी ई देखेंगे तो चौबीस पॉइंट नाइन का है और वहीं आर ओ ई देखेंगे तो उन्नीस पॉइंट थ्री का है, यानी बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है, कहीं से कहीं तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। बुक वैल्यू की बात करें 85 के करीब इसकी बुक वैल्यू है और डिविडेंड यील्ड की बात करेंगे तो लगभग डेढ़ परसेंट का ये डिविडेंड भी देती है। वहीं आप इसका हाई देख लीजिए 502 का इसका हाई है, फेस वैल्यू दो रुपये है इस स्टॉक की, कोई भी होल्डिंग प्लेस नहीं है और प्रमोटर के पास 41.3 देखने को मिल रही है। वहीं डेट की बात करेंगे 118 करोड़ है, बट डेट टू इक्विटी देखेंगे तो 0.05% यानी कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है। पीजी रेशियो देखेंगे तो इसमें काफ़ी ग्रोथ हो चुकी है, पहले लगभग 0.85 था जो कि अब बढ़कर one point, one point three nine हो गया है। बेसिक फंडामेंटल में तो कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिल रही है हमें। हम बात कर लेते हैं कॉम्पिटिटर हैं उनकी, तो आप उस, आप उसमें एक चीज़ नोट करेंगे, देखिए सबका पी देख लीजिए, एक सिर्फ ओरल फाइनेंस सर्विस को छोड़कर बाकी सबसे कम आपको बिरला सॉफ्ट का देखने को मिल रहा है और सबसे कम ही इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन आपको देखने को मिल रहा है, यानी बहुत छोटी कंपनी है, एक मिड कैप स्टॉक है। इसके क्वार्टरली रिजल्ट की बात करें तो दिसंबर के क्वार्टर रिजल्ट देखेंगे तो आपको 1222 करोड़ के देखने को मिल रहे हैं, जो कि पिछले दिसंबर की बात करेंगे तो एक हज़ार बहत्तर करोड़ के देखने को मिल रहे थे। वहीं सितंबर क्वार्टर देखेंगे तो आपको देखने को मिल रहा है ग्यारह सौ बानवे करोड़ के, ठीक है, यानी आप देख सकते हैं दिसंबर और सितंबर क्वार्टर के कंपैरिजन में काफ़ी अच्छे रिजल्ट देखने को मिले हैं। वहीं आप ओपीएम देखिए, ओपीएम भी आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है, बट आप एक चीज़ नोट करेंगे, यहाँ कंपनी ने बिल्कुल ओपीएम डाउन कर दिया है। आ, बिल्कुल ओपीएम डाउन करने के बाद यहाँ आप देख सकते हो कंपनी लॉस में देखने को मिल रही है 16 करोड़। इसके प्रॉफिट एंड लॉस देख लेते हैं। प्रॉफिट एंड लॉस में आप देखेंगे यहाँ से देख लीजिए 2017 से 2017 में आप देखेंगे तो 3320 करोड़ की इनकी सेल्स थी, जो कि अभी टीटीएम में बढ़कर हो गई है 4670 करोड़ की। अब तक की सबसे हाईएस्ट सेल देखने को मिल रही है टीटीएम में। वहीं हम उसके साथ ओपीएम देखें तो ओपीएम भी जरूरी होता है। आप देखिए 2017 में 10 का था जो कि अभी है 11 का, और जो लास्ट 2022 का था ओपीएम 16 का, और 2021 का देखेंगे तो आपको यहाँ 15 का देखने को मिल रहा है, यानी कंपनी का ओपीएम बहुत कम होता हुआ देखने को मिल रहा है। ऑल ओवर आप देखेंगे तो कंपनी अभी तक यहाँ प्रॉफिट में ही देखने को मिल रही है, कोई कहीं से कहीं तो कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिल रही। बैलेंस शीट देख लेते हैं, प्रॉब्लम आपको पता है कहाँ हुई, इसके क्वार्टर रिजल्ट में, जो कि अभी लॉस आ चुका है। और वहीं वो भी ओपीएम देखेंगे तो वन परसेंट का ओपीएम था, यानी सौ रुपये कमा रही है कंपनी तो सेल कर रही है तो उसमें से एक रुपये ही बचा रही थी। आप यहाँ रिजर्व की बात करेंगे तो कंपनी के पास रिजर्व काफ़ी अच्छी देखने को मिल रहा है, बाईस सौ अठहत्तर करोड़ के रिजर्व देखने को मिल रहा है। वहीं आप देखेंगे 118 करोड़ की कंपनी के पास बोरोइंग भी देखने को मिल रही है, यानी कर्जा भी देखने को मिल रहा है। अब फिक्स असेट्स में देखेंगे तो सात सौ छियालीस करोड़ की फिक्स असेट है, वर्किंग कैपिटल भी देख लीजिए तीन करोड़ की है, इन्वेस्टमेंट भी कर रखा है कंपनी ने तीन सौ अड़सठ करोड़ का। वहीं हम देख लेते हैं कंपनी के पास कैश एंड कैश इक्विवेलेंट कितना है, तो आपको वो भी अच्छे से देखने को मिलेगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं कैश एंड कैश इक्विवेलेंट चार सौ सत्ताईस करोड़ का देखने को मिल रहा है, यानी यहाँ तक तो कंपनी की में कोई प्रॉब्लम नहीं देखने को मिली, बट इस क्वार्टर में कंपनी लॉस डिक्लेयर किया है, बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं हमें देखने को मिली अब तक। कैश फ्लो देखेंगे तो आपको नेगेटिव देखने को मिल रहा है एक सौ छिहत्तर करोड़ का। वहीं आप शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे, देखिए आप पहले शेयर होल्डिंग पैटर्न कितना था, अभी यहाँ था, आप यहाँ देख सकते हैं प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग चालीस पॉइंट फोर जीरो से घटाकर जुलाई क्वार्टर में कर ली थी फोर्टी पॉइंट थ्री टू, अब बढ़ गई है इनकी। अब देख रहे हैं अभी भी इन्होंने होल्डिंग बढ़ाई थी forty one point four eight, जो कि दिसंबर क्वार्टर में थोड़ी बहुत घटती हुई देखने को मिल रही है। यानी पहले बढ़ाते हैं फिर थोड़ी कम करते हैं, पहले बढ़ाते हैं फिर थोड़ी कम करते हैं। आप यहाँ, यहाँ भी देख सकते हैं, पहले बढ़ाते हैं फिर थोड़ी बहुत कम कर देते हैं। बट आप वहीं आप, आप एफ आई एस का डाटा देखेंगे तो एफ आई एस ने भी अपनी होल्डिंग कम की है थोड़ी बहुत, बट उसके कंपैरिजन में आप यहाँ देखेंगे एफ आई एस की जगह डी आई एस ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है दिसंबर, सितंबर और दिसंबर क्वार्टर में, और पब्लिक के पास छब्बीस परसेंट आपको देखने को मिल रहा है। बिरला सॉफ्ट आपको पता है सी के बिरला ग्रुप की कंपनी है, सी के बिरला इसके प्रमोटर देखने को मिल रही है। दो जो कंपनी देखने को मिल रही है बिरला ग्रुप की ही है ये दोनों भी। अभी हम यहाँ तक हमें कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली। अब जो ओपीएम आप जो देख रहे थे वन परसेंट, उसके पीछे का कारण आप जानते हैं, उसके पीछे का कारण है अमेरिका में रिसेशन की जो अभी चल रहा है, जो मंदी देखने को मिल रही है, वो भी एक कारण है। Eight to two point one percent इनका रेवेन्यू अमेरिका से आता है। यूरोप में देख लीजिए, यूरोप में आपको पता है कितनी सारी प्रॉब्लम चल रही है, ग्यारह परसेंट का रेवेन्यू यूरोप से आता है, लगभग सात परसेंट के करीब दूसरी जगह से आपको रेवेन्यू आता हुआ देखने को मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं आप यहाँ देख सकते हैं थोड़ी सी दिक्कत आपको यहाँ ओपीएम में देखने को मिली है, बट इसके सेल्स में कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, इसके ओपीएम मार्जिन्स में प्रॉब्लम देखने को मिल रही है हमें। अब हम यहाँ बात कर लेते हैं इनकम स्टेटमेंट की। इनकम स्टेटमेंट में आप देखोगे तो देखिए कंपनी ने अपना है ना मार्केट शेयर जरूर डिक्रीज किया, जो कि बहुत नेगेटिव बात है। क्योंकि नेगेटिव बात इसलिए है क्योंकि इनके पास पहले से बहुत कम मार्केट शेयर था। पहले देखेंगे तो आप eight point zero point eight six percent था, जो कि घटकर पॉइंट सिक्स एट परसेंट रह गया, यानी ये थोड़ी सी नेगेटिव बात जरूर है इस कंपनी के लिए। बाकी आप यहाँ देख सकते हैं नेट इनकम जरूर बढ़ी है कंपनी की, और यहाँ रेवेन्यू ग्रोथ देख, ग्रोथ देखेंगे तो वो भी आपको कम होती हुई देखने को मिल रही है। आप यहाँ देख सकते हैं कंपनी की रेवेन्यू ग्रोथ है 4.5 और जबकि इंडस्ट्री की रेवेन्यू ग्रोथ 9.9 है, जो कि कम देखने को मिल रही है इंडस्ट्री के कंपैरिजन में। बट आप यहाँ देखेंगे कंपनी पे कोई गड़बड़ नहीं है, यहाँ एंट्री पॉइंट गुड दे रखा है, प्रॉफिटेबिलिटी हाई बता रखी है, ग्रोथ देखेंगे एवरेज है, वैल्यूएशन हाई बता रखा है और परफॉर्मेंस भी लो दे रखा है। हम बात कर लेते हैं अब टेक्निकल की। टेक आप यहाँ से देख दीजिए स्टॉक जब करेक्ट हुआ था तो आप यहाँ इस लेवल पे आया था तो आप देख सकते हो कितना लगभग 64% करेक्ट होता हुआ देखने को मिला था। फिर इस लेवल से आप देखेंगे वापस भागा तो आपको पता चलेगा इस लेवल से कितना भागता हुआ देखने को मिला था, जो कि आपको क्लियर देखने को मिल जाएगा। इस लेवल से देख लीजिए वापस इस यहाँ तक तो आपको एक सौ दो सौ सत्तर परसेंट के आपको भागता हुआ देखने को मिला था स्टॉक। वहीं आप वापस इस लेवल पे जब आया था गिर के तो वापस आप देख सकते हैं कहाँ तक गया था। आप हम बात कर लेते हैं टेक्निकल एनालिसिस की। तो देखिए टेक्निकल एनालिसिस में देखिए इसका चार्ट का पैटर्न समझिए कैसे काम करता है ये स्टॉक। तो आप यहाँ देखेंगे स्टॉक की चाल देखेंगे, इस लेवल पर जब चल रहा था आप यानी एक सौ उनतीस, जब गिर के इस लेवल पर आया तो आप यहाँ देख सकते हो लगभग 64 परसेंट ये स्टॉक करेक्ट हुआ था, ठीक है। वापस इस लेवल से इसने दो साल बाद वापस रिकवरी दिखाई, तो आप यहाँ देख सकते हो 2018 में वापस आया स्टॉक वापस एक सौ चौहत्तर। जब यहाँ से ये स्टॉक करेक्ट हुआ तो आप यहाँ देख सकते हो सीधा 45 पे आया। आप यहाँ देख सकते हो कितना था एक सौ बहत्तर, यानी आप देख सकते हो करीबन 70 परसेंट स्टॉक करेक्ट हुआ था। वापस ये आप इस लेवल जैसे देख लीजिए 2020 और उसके बाद 2022, दो साल बाद आप देख सकते हो स्टॉक वापस भागकर आपको कहाँ देखने को मिला पाँच सौ पिचासी के करीब, वो भी पैंतालीस रुपये से। आप यहाँ देख सकते हो कितने परसेंट रिटर्न दिए, ग्यारह सौ सत्तर के परसेंट के करीब इसने रिटर्न दिए। वापस इस स्टॉक यहाँ से करेक्ट हुआ है और इस लेवल पर आता हुआ देखने को मिला है। तो आप इसकी एक चाल समझ गए होंगे, स्टॉक लगभग पचास से साठ परसेंट करेक्ट हो जाता है और वापस उसके बाद आपको एक काफ़ी अच्छी तेज़ी देखने को मिलती है, यानी दो साल कम से कम आपको इस स्टॉक को देने चाहिए, उसके बाद ही आपको आगे बढ़ता है ये स्टॉक। अब बात करें बाय सेल होल्ड की, और बाय सेल बात कर लेते हैं। देखिए मैं इस स्टॉक में क्या करने वाला हूँ, मेरा ओपिनियन क्या है मैं आपको बताऊंगा, आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से और अपनी रिसर्च के बेस पर ही करें। मैं इस स्टॉक में छोटी सी क्वांटिटी बाय करने वाला हूं जो कि अभी 287 पर चल रहा है। फिर ये इसका जो मेजर सपोर्ट है वो है 215 का करीब, तो इस यहाँ तक आता है तो मैं और ज़्यादा इसकी मैं क्वांटिटी बाय करूँगा। वैसे तो आपको यहाँ मुश्किल दिख रहा है आता हुआ, क्योंकि यह एक फेज कंसोलिडेट फेज में आ चुका है स्टॉक, आप यहाँ देख सकते हैं कंसोलिडेट फेज में आ चुका है। तो मैं इस स्टॉक में लगभग दो से तीन साल देने वाला हूँ। बहुत छोटा ही कंपनी, बहुत छोटी कंपनी है, लगभग आप देखेंगे तो सात आठ हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है। तो इसमें थोड़ी बहुत ही क्वांटिटी बाय करेंगे और दो साल तक ये पैसा लगभग मुझे डबल करता हुआ आराम से देखने को मिल जाएगा। और इस स्टॉक में कहीं से कहीं तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.